दोस्तों, the Kerala story movie देख के आया हूं और यकीन मानिए ये एक बहुत ही बुरी फिल्म है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्यों ये एक बहुत ही बुरी फिल्म है, इसके पीछे कई कारण हैं, तो मैं उस कारण पे बात करूंगा। लेकिन एक चीज है कि जब कश्मीर फाइल्स रिलीज हुई थी तो हमने कश्मीर फाइल्स भी देखी थी और उस मूवी ने जो उनका टॉपिक था कश्मीरी हिंदूज का माइग्रेशन, वहां से जो एग्जॉडस हुआ था कश्मीरी हिंदूज का, तो उस टॉपिक को उन्होंने बहुत ही सेंसिटिवली टच किया था। अब बात kerala story की करते हैं तो kerala story में कुछ लोगों की, कुछ लड़कियों की कन्वर्जन का मुद्दा दिखाया गया और कैसे वो ISIS को ज्वाइन करती है। तो ये बैकग्राउंड स्टोरी है मूवी की। लेकिन जो मूवी है वो ISIS की ब्रुटैलिटी को, ISIS की रिक्रूटमेंट प्रोसेस को दिखा पाने में असफल रही है। उसमें कहीं पे भी नहीं दिखाया गया है कि ISIS जो ISIS brides थी, जो लड़कियों को यूज करते थे, वो कैसे यूज कर रहे हैं, कहीं पे भी उन्होंने नहीं दिखाया है। उसमें एक और भी चीज जो मुझे मिसिंग लगी, एक ऑर्गेनाइजेशन थी PFI, जिसे इंडियन गवर्नमेंट ने अभी पिछले ही साल बैन कर दिया था। PFI बहुत ही ज्यादा एक्टिव थी फोर्स कन्वर्जन के मामले में केरला में। आपको यह भी बता दूं कि जो ये लव जिहाद का वर्ड है वो केरला की ही उत्पत्ति है, ये उत्तर प्रदेश की उत्पत्ति नहीं है, ये केरला में ही पहली बार यूज किया गया था। अब मूवी पे आते हैं। मूवी बहुत ही एक नेगेटिव मूवी है जिसमें ये लगता है कि एक रैंडम हिंदू मुस्लिम मूवी है और काफी ज्यादा रिलीजन की बात हो रही है। और जो टॉपिक था, जो बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक था, ISIS recruitment और फोर्स कन्वर्जन, उस पर यह मूवी बात करती हुई नजर नहीं आती है। मैं आपको यह बता दूं कि भारत सरकार कन्वर्जन की इजाजत देती है, मतलब अगर आप स्वतंत्र रूप से किसी धर्म में प्रवेश करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन वही चीज अगर आपसे फोर्सफुली कराई जाए तो वो चीज गलत है। लेकिन जो ये कन्वर्जन और फोर्सफुल कन्वर्जन के बीच की एक महीन लाइन है, उसे सरकारें भी जान पाने में असफल रही है और ये चीज ये मूवी भी दिखा पाने में असफल रही है। आपको कभी भी ये नहीं लगेगा कि कौन सा फोर्स कन्वर्जन है, कौन सा फोर्स कन्वर्जन नहीं है। तो यहाँ पे भी मूवी बुरी तरह से असफल रही है। अगर बात करें एक्टिंग की तो ठीक है, मैं उस पर अपने ज़्यादा रिव्यूज नहीं दे सकता क्योंकि मुझे उतना एक्टिंग का पता नहीं है, तो मैं सिर्फ सब्जेक्ट की बात करूंगा। सब्जेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट था। केरला हाई कोर्ट हो गया, केरला की कम्युनिस्ट गवर्नमेंट हो गई, इवन जो हिंदू एंड क्रिश्चियन सोसाइटी के लोग थे वो भी ये मानते हैं कि फोर्स कन्वर्जन एक बहुत बड़ा इशू है केरला में। और कुछ ISIS की रिक्रूटमेंट्स भी हुई थी। अभी कुछ ISIS के जो रिक्रूटमेंट्स हुई थी वो कुछ लोग अभी अफगानिस्तान की जेलों में भी है। तो ऐसा नहीं है कि ये चीज़ नहीं हो रही, ये चीज़ हो रही है, लेकिन डायरेक्टर्स इस बात को बता पाने में असफल रहे हैं। वो इस मूवी को हिंदू मुसलमान तक ही कर पाने में सफल रहे और इससे आगे वो बढ़ ही नहीं पाए।
आपको ये भी बता दूं कि जो लोग शुतुरमुर्ग की तरह सर धसाए बैठे हैं रेत में, उन्हें ऐसा लगता है कि ये चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करती है, जो फोर्सफुल conversion है ये एग्जिस्ट नहीं करता। ये एग्जिस्ट करती है और ये सिर्फ केरला का इशू नहीं है, ये पूरा ग्लोबल इशू है, पूरे वर्ल्ड में ऐसी चीजें हो रही हैं। इसी चीज को बताने के लिए एक नेटफ्लिक्स पे एक और सीरीज भी बनाई गई है, कैलिफेट नाम से सीरीज है, आप उसे भी देख सकते हैं, वो इसी टॉपिक पे है। तो आप मूवी देखने जाइए, जरूर जाइए, लेकिन आपको मूवी देख के ऐसा लगेगा कि मूवी में बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट किया जा सकता था। जो मूवी का जो एक कम्युनिकेशन जो मूवी देना चाहती थी, एक मैसेज कम्युनिकेट करना चाहती थी, वहां पे मूवी बुरी तरह से विफल रही है। तो मैं इस मूवी को आपको कहूंगा कि आप वन टाइम वॉच देख सकते हैं, लेकिन आपको ये मूवी देखकर ये जरूर लगेगा कि इसमें क्या चीजें इंप्रूवमेंट की जा सकती थी। ये एक कॉमन मैन भी बता सकता है डायरेक्टर्स को। आशा करता हूं कि ऐसे सेंसिटिव टॉपिक पे जहां पे एक फैक्ट्स, डेटा और डिफरेंट जो विक्टिम्स की स्टोरी है उसको बताने की जरूरत है, तो ऐसे डायरेक्टर्स आएंगे जो इस सेंसिटिव टॉपिक को अच्छे से बता पाएंगे, अच्छा मैसेज कन्वे कर पाएंगे। ये एक रिलीजन का मैटर नहीं है, ये एक नेशनल सिक्योरिटी का मैटर है। तो नेशनल सिक्योरिटी रिलीजन से काफी ज्यादा ऊपर होती है। किसी का भी रिलीजन हो, मेरा हो, आपका हो, वो रिलीजन अपने हद तक है, लेकिन जो नेशनल सिक्योरिटी है वो सबसे ऊपर है। तो नेशनल सिक्योरिटी पे ये मूवी बननी चाहिए थी, ये मूवी में ये दिखाना चाहिए था कि कैसे ISIS recruitment, ISIS brides जो वो ह्यूमन बॉम्ब बना रहे हैं, जो वो सिर्फ इंडिया से नहीं वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से रिक्रूटमेंट कर रहे हैं, वो एक मानवता के लिए कितना ज्यादा गंभीर प्रश्न है। तो इस मूवी को देखिए, अपने रिव्यू शेयर कीजिए। ऐसा नहीं है कि मूवीज को बॉयकॉट करना चाहिए, मूवी कोई भी हो उसे देखना जरूर चाहिए, क्योंकि मूवीज जो होती है वो समाज का एक आईना होती है। आप कोई भी मूवी देखें वो कोई ना कोई स्टोरी जरूर बयान कर रही होती है। तो ऐसे ही हमारी सोसाइटी में चेंजेस आते हैं। ओके, तो आप देखिए, जरूर देखिए, लेकिन हाँ, जब आप ये देखेंगे तो ये मूवी उस पैमाने पे खड़ी नहीं उतरती है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you. जय हिंद।